उतर प्रदेश की जनपत शाहज हामपुर का मामला है यहां आवारा पश्वों से परिशान किसान यूनियन के नेताओं और कारिकर्ताओं ने अनुखी धंग से धर्ना प्रदशन किया किसान यूनियन के नेता और कारिकर्ताओं ने पेट के बलन्रिंकर जिलाक अलेक्ट्रेट परिसर पहुँचे और फिर वहां से जिलादिकारी के आफिस के पास पहुँच गए किसान यूनियन का कहना है कि किसानों की फसलों को आवारा पश्वों बरबाग कर रहे हैं साथ ही सरकार इस और को इध्यान नहीं दे रही है अगर जल्द ही आवारा पश्वों से निजात नहीं दिलाई गई तो किसान में यूनियन नंगे होकर आंदोलन करने को मजबूर होगी जो हमारे खेतों में किसानों के खेतों में आवारा पश्यों को छुड़वाया है उससे किसान परशान बरबाद है उसके बच्चों को दो टाइम की रोटी मिलना मुश्किल हो जाएगी अगर इसी तरह से यह होता रहा हमने अपने काट में जो डियम साब के माद्यम से गौश पर रोकने की जगा नहीं है तो शेवा के नाम पर गायों को चारा नहीं किला पा रहे हैं और चारे के वज़ाए जो बंदगोबी है जो सबस्ते सबस्ता है वह बंदगोबी लाला के उनको खिलाया दा रहा है जो कि 20 रुपए का पूरा बोरा मिलाता है एक उंडल का जी ने सबको जानवर बना दिया है उन्होंने इंसानों में जानवरों में फरक की कहा समझा इसलिए आज हमें मजबूर होके जानवरों की तरह आना पड़ा अभी तो जानवर बनके आए हैं अगर योगी सरकार ने अईसी जगर अती रखी तो एक दिन कलेक्टेड में जानवाई नकासे में जाते हैं जानवर बेजने तो कहते हैं तुम को कटवाने जा रहे हो अब बंद कर देते हैं और 25 में तवंचा लगा के जेल भेद देते हैं क्या सरकार कर रही है कमाल की बात है आग तीन साल हो गए इंग्लिस मेडियम स्कूलों के खिलाव अंदौलन क करते करते लगर नकर विकास मंत्री हमारे वो जाते हैं स्कूलों में कहिंची काट देता काट याते हमारी कृष्णा राज जी वह स्कूलों के प्रबंदुकों के सम्मानित कर रही है कमाल है करीबों के बच्चे बहां मिड़े मील के नाम पर जंगली खाना खा रहे हैं बरत आप क्या योगी सरकार को बोट देंगे सं 2019 में बोट तो क्या नोट तो क्या हम सरफ ठेंगा देंगे बावा जी कठलू